कुछ सपनों के मर जाने से जीवन नहीं मरा करता है। नमस्कार दोस्तों, मैं मिनाक्षी आउजा आपका स्वागत करती हूँ जजवादे महफिल में। दोस्तों, पदम भूशन श्री गोपाल दास नीरत सहाब जी की एक प्रेणा दायक कविता है, जो भहुत ही सुन्दर है और जिसमें जीवन की सच्चाई छिपी है। कुछ सपनों के मर जाने से जीवन नहीं मरा करता है। चुप चुप अश्रु बहाने वालों मोती व्यर्थ लुटाने वालों कुछ सपनों के मर जाने से जीवन नहीं मरा करता है। सपना क्या है? नयन सेज पर सोया हुआ आँख का पानी और तूटना है उसका जियों आगे कच्ची नीन जवानी। गीली उमर बनाने वालों दूबे बिना नहाने वालों कुछ पानी के बह जाने से सावन नहीं मरा करता है। माला भिखर गई तो क्या खुद ही हल हो गई समस्या आसुगर निलाम हुए तो समझो पूरी हुई तपस्या। रूठे दिवस मनाने वालों फटी कमीस लाने वालों कुछ दी पॉंके बुझ जाने से आंगन नहीं मरा करता है। होता कुछ भी नहीं यहां पर केवल जिल्द बदलती पोथी जैसे रात उतार चांदनी पैने सुबा धूप की धोती। वस्त्र बदलकर आने वालों चाल बदलकर जाने वालों चंद खिलोनों के खोने से बचपन नहीं मरा करता है। लाखों बार गगरियां फूटी शिकन आई पनघट पर लाखों बार कश्तियां डूबी चहल पहल वो ही है तट पर। तम की उमर भड़ाने वालों लौ की उमर घटाने वालों लाख करे पत जड़ कोशिश पर उपवन नहीं मरा करता है। लूट लिया मालीने उपवन लूटी ना लेकिन गंद फूल की तूफानों तक ने छेडा पर खिड की बंद हुई न धूल की। नफरत गले लगाने वालों सब पर धूल उडाने वालों कुछ मुकणों की नाराजगी से दरपन नहीं मरा करता है। कुछ सपनों के मर जाने से जीवन नहीं मरा करता है।